जब हम लोग टाइल लगाते हैं फ्लोर का उससे में बहुत कमी लोग ध्यान देते हैं जो फ्लोर में टाइल लगाने के लिए सिमेंट और सेंड का मोटर बनाते हैं उसका रेशियो कितना होता है लोग बेफिकर छोड़ देती यहां तक की इंजिनियर हो सुपरवाजर हो बस काम हो रहा बस यह देखता है उसमें रेशियो क्या चल रहा है कितना मिलाना चाहिए वो कोई नहीं देखता है उसके पिछे रिजन यही है कि जो मिस्तिरी जो टाइल का ठेटेदार होता है उसका म अपने मन से तो सब कुछ डिपेंड करता है वहां पे जो लेवर लोग काम कर रहे हैं अपने मन से सिम बालू डाल दिया और इसको मिक्स करके बनाना शुरू कर दिया और इस वीडियो के जरिए मैं आपको रेशिव बताऊंगा और यह भी बताऊंगा कि अगर आपका 100 अगर बनाएंगे टाइल फिक्सिंग के लिए फ्लो टाइल टाइल की बात कर रहा हूं आज मैं आपको फ्लो टाइल की बात कर रहा हूं इसके बाद नेक्स टिक वीडियो और लाँगा जिसमें वाल टाइल वाल टाइल में क्या क्या रेशियो रहता है और उसमें कितना कंज करके थोरा सा वीडियो आपको लंबा हो सकता लेकिन एकदम पूरा ध्यान से देखिएगा जिससे क्या है कि आपको सारा कॉंसेप्ट के लिए क्लियर हो जाएगा और याद रहे जब भी कभी हम लोग मोटर बनाते हैं यह टाइल फिक्सिंग के लिए वह गीला नहीं होना चाहिए एकदम ना ज्यादा गीला ना ज्यादा सुखा उससाब से मैं आपको साइट का वीडियो दिखाऊंगा जिससे क्या आपको क्लियर हो आपका फर्स घ्रेज shredded का तो रिश्यो आपका इसमीं आता है यह रिश्यो आपका want ratio कि फोर से ले करके यह दूब गता है यह अगर यह टाइल की करें तायल में आपका लगता है इस तरीके से टिक्स करते हैं और इसी वज़ह से इतना डिफरेंस वने के वज़ह से जो है साइट में ज्यादा लोग ध्यान ने देता और अगर फ्लोर की बात करें वह तो फ्लोर में रहेगा इसलिए लोग उतना ध्यान नहीं देते वे जितना लेबर्लों मिला दिया बस उतनाई में वह लोग दे काम करना शुरू कर देता ठीक है अब तो रेशियो आपका हो या वन डेस्यो फोर टू वन डेस्यो एट अगर हम इसमें कि अब यहां तो मैंने बता या टाइल और मारवल का लेकिन बहुत जगह आपका वन डेस्यो और भी लेकर के करते हैं मतलब यह समझ लेजिए जितना रेसियो हम लोग प्लास्टर में प्लास्टर करने के लिए सीमें और स्रेंट का रेशियो लेते हैं अब हम तवी से रेशियो रेशियो बोल रहे है आप सोच रहे भाई स्मेंट लगेगा कितना वो तो बताईए तो यहां पर हम आपको बता दू कि जैसे यहां देखिए हाजा स्वाइश का फिट का एरिया है माले यह फ्लोर है यह आपका फ् इंटू डस फिट का महां आपका है तो क्यों अगेक स्कॉald फिट आफषे स्कॉ cui में टल टाइल फिट इसमें कितना मेरा सीमेंट ल और सेंट लाइगा तो यहां पहली हम रेशियो लेते हैं तोँजिए आपम लेते हैं आप सास्ट मां देस योग शिक्स ठीक है एक मैं तो उसके हिसाब से इसका थिकनेस थिकनेस भेरी करता है आपका दूस्तों इसमें यह 25 mm से लेकर के बचास इंएं तर ठीक है तो हम यहां पर थिकनेस ले लेते हैं यहां पलेते हैं अपके इसाब से अगर मैं इसका सेक्शन दिखेंगे तो मेरा इस तरह कराएगा सिमेंट और सेंड का यह रहेगा मेरा 50 mm यह तो किलिए यहां तक और इसके उपर हम लोग है टाइल फिक्स करेंगे ठीक है अब इसमें कितना कंजप्सट होगा सिमेंट और सेंड का कि यह रहती है यह यहां पर हम कल्कुलेशन करेंगे अचास इन्च मेरा दो इंच तो इसका कितना होगी आपका तो ठीकनेस इसका होग एसका एरिया मिस्वाव कर देते हैं इसमें मिटर में मिटर में करेंगे तो तो यहां पर एरिया हम लिख देते हैं एरिया ने भोल्यूम अगर आ जाएगा यहां पर 3.04 इंटू फिर 10 फिट 3.04 इंटू यहां पर 50 mm को अगर मीटर में चैंज करेंगे तो 0.050 ठीक है अब देखें 10 फिट 10 फिट इकल टू 3.04 यह आपका मीटर ठीक है तो यह इसको इंटू करेंगे 3.04 इंटू 3.04 इंटू 0.05 यह आज़ेगा वोल्यूम दोस्तो 0.462 इतना मीटर क्यों यह हो गया मेरा मीटर इंट मेरा बोल्यूम करने के लिए हम लोग चैंज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं इंटू करते है ड्राइब होल्यूम में चैंज करने के लिए ड्राइब altogether वेट वोल्यूम इंटू 1.33 तो मोटर का क्या होता है इनकी 33 परसेंट ज़ो है ज्यादर आता है तो ड्राइब वोल्यूम चेंज करने के लिए तो कितना आ जाएगा 0.462 इंटू 1.33 तो इसको इंटू कर देंगे 1.33 तो आ जाएगा दोस्तो इकल टू 0.614 इतना आपका मिटर क्यों यह आपका वोल्यूम यहां जो कंजप्शन होगा इतना कंजप्शन होगा उसके हिसाब से अब हम यहां पर आपको निकाल के दिखाएंगे कि भाई यह कैसे ह तो 0.462 0.612 वोल्यम हो गया तो अब यहां पर रेशियो मेरा कितना है रेशियो रहे तो मिरस सम कितना हो गया सम हो गया बबलेगे इकल टू सेवर अब यहाँ पे सिमेंट हम निकालेंगे सिमेंट निकालें क्या है सिमेंट तो रिश्य जितना सिमेंट का है one डिभाइड वाइड आपका टोटल टोटल करना सेवन इन्टु ड्राइब होल्यू ड्राइब होल्यूम आगया 0.614 मीटर क्यों यह आजागा दोस्तों 0.614 डिभाइड बाइड बाइड सेवन यह आगया 0.0.0877 इतना मीटर क्यों और हम लोग को डेंसिटी पता है सिमेंट का कि डेंसिटी सिमेंट किनना होता है 1440 केजी पर मिटर क्यों और यहां मेरा सिमेंट आया 0.0877 तो यहां पर सिमेंट आ जाएगा दोनों के इंटु कर देंगे 1440 इंटु 0.0877 यह क्या आ जागा दोस्तों 1440 इंटु 0.0877 यहां पर आ जाएगा 126.28 केजी आपका सिमेंट लाएगा ठीक है और अगर इसमें तो सिमेंट लेयों और बोरा कितना आजिए दोस्तों इकल टू आपका 2.5 टू बैंक इतना बैक सिमेंट लएगा यह ठीक है अब निकालते हैं रिश्यों इसका सेंड गार सेंड भाइ कितना लएगा सेंड लाएगा तो आप यहां पर रिश्यों किसका सिमेंट का रचेश्यों बाइट टोटल डिश्यों इन्टू ड्राइब अधिए और फैन्ट फोर ठीक है तो अब इसके यह साफ से गया हो गया देखिए तो सिक्स वाय सेवन इन्टू 0.614 यह हो गया दोस्तों वोल्यूम इसका 0.526 मीटर क्यूब और हम लोग डेंसिटी जामते हैं इसका सेंड का डेंसिटी इसका डिपेंड करता है 1550 से ले करके 1680 तग असी केजी और मीटर क्यूब हम लोग 1680 ले ले लेते हैं तो सेंड आ जाएगा दोस्तों सेंड इकल टू कि सेंड हो जाएगा यह 1680 इंटू वोल्यूम कितना है 0.526 इकल टू कितना हो गया 1680 इंटू 0.526 यह आगया दोस्तों एट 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 एक मिनट एट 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 थिरी पॉइंट शीक्स एट केजी यह आपका आगया केजी में ठीक है अगर इसको आपको सी एफ्टी मिलाना ठीक है कितना सी एफ्टी लएगा हम लोग कुछ हम लोग जानते हैं कि अगर मीटर क्यों को सी एफ्टी में चेंज करेंग वह आएगा 35.314 ठीक है तो यहां पर देखिए से वन मीटर क्यों इकल टू 35.314 cft यहां पर है कितना 0.526 मिटर क्यों तो यहां पर सिमेंट आ जाएगा 0.51526 इंटू 35.314 यहां जागा दोस्तों यहां जागा अठ्र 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 पॉइंट 576 cft ठीक है यहां जागा यहां पर अठ्र अठ्र अध्र अध्र पॉइंट फाइल सी अफ्ट इतना आपका यह लाएगा लते हैं सेंड लाएगा ठीक है सिमेंट आपका 2.5 तू बैग और सेंड आपका 18.5 cft अगर केजी में लेके जाएंगे केजी में आपका इतना आपका सेंड और सिमेंट आपका कि यह केजी 126.28 केजी इतना तो किलियर है ठीक है तो इस इस हिसाब से आप निकाल सकते हैं कि भाई जब भी कभी आप अब टाइल फिक्सिंग करेंगे ताप एरिया निकाल लिजे सबसे बेटर होगा कि अगर फिट में दिया हुआ तुसको कनवर्ट कर देजिए मीटर में मीटर में कनवर्ट करेंगे तापको असाने से निकल जाएगा फिर उसके बाद आप निकाल सकते हैं कि यह सिमेंट कि अब यहां पर दाइब और तो पॉइंट फैब टू बोरा और आपका सेंड अट्रेव पॉइंट फाइब टू ऐफ्टी इतना तो किलियर है अब तो यह होगे आपका तो जब भी कभी आप रेशियों की बात करें तो इस वन डेशियो शिक्स मतलब कि समझे कि जो आप पला फिट एरिया में आपको धाइब और शिमेंट और अट्रेव पॉइंट फाइफ सेंड लगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टाइल जब भी आप फिक्सिंग करेंगे उससे मैं यह रेशियो आप देख लिजे और इस अनलब रेशियो आपका फेरी करेंगा 1.4 से 1.8 त दोस्तों तो दोस्तों अगर यह वीडियो पसंद आजरों उसको लाइक किजिए और खास करके हमारे चैनल वाकत सब्सक्राइब कर देजिए क्योंकि जैसे यह सब्सक्राइब करेंगे ना उसके बगल में एक बेल आकन मन जागा उसको भी क्लिक कर देगा उससे बेनफिट क झाल